बढ़ रहे हैं सेम के प्रोग्राम के अगर बात की जाए तो देखें मुखी मंत्री बचलाल श्रबाल लगातार आपदा प्रबंधन को लेकर बैठक कर रहे हैं मॉनिटरिंग लगातार कर रहे हैं राहत से जोड़ेवे प्रमुख विभागों के अधिकारी जो है वो बैठक में मौजूद रहे हैं जैपुर के कल के दौरे के बाद संबंधित चर्चा सीम ने की है अधिकारों के साथ में PWD और UDH से भी पूरी जोनकारी ली सडकों और इमारतों के हालातों पर उन्होंने बात की है साथी स्वास्त विभाग की ACS शुब्रा सिंग भी इस बाचक में मौजूद रही है और आपको तादे CM के ACS शिखर अगरवाल भी यहाँ पर मौजूद रहे इसके अलावा आपको बता दे CM के प्रभुख सचीव आलोग गुप्ता मीटिंग में रहे नगर डिगम के अधिकारी गण इस मीटिंग में शामिल हुए पूरी जोनकारी जो है वो CM को दी है कमिश्टर बीजुजोर जोसफ जो है वो इस मीटिंग में रहे यानि कि पूरे प्रदेश बर से सभी विभागों से जुड़े हुए खास्तोर पर तीन विभाग UDH स्वास्त और आपदा प्रभंधन इनके तमाम अधिकारी गण जो है वो यहाँ पर मौझूद रहे प्रभिन गुपता और टीर अविकांत ने रहतकारियों को लेकर जानकारी CM तक पहुच आई है तो आपदा प्रभंधन की बैठक दो दिन पहले भी CM ने ली थी निर्देश यहाँ पर दिये गए थे कि तुरन जहाँ पर भी विवस्थाई बिगड रही है वहाँ पर उनको सुचारू किया जाए, सुधार किया जाए आज फिर से CM ने ये महतुपुन बैठक ली है, निर्देश दिये है और साथ के साथ CM खुद जाइजा ली रही है कल जैपुर में CM सडकों पर डिक ले थे जहाँ पर सबसे जादा हालात खराब थे, वहाँ पर पहुंचे अधिकारियों को फटकार भी लगाई और उसके बाद अब CM जो है, वो एरियल सर्वे के लिए निकल गए है हवाई सर्वेक्षन जो है, वो CM करेंगे खासतोर पर तीन जिले जो कि सबसे जादा प्रभावित है